सूरत सहर में पिछले 48 गंटों में पांच हतियाएं होने के मामले सामने आए हैं दिन बदिन सूरत सहर के अलग-अलग शेत्रों में हतियाएं होने की वारदातों से पूरे सहर में काफी संसनी और डर का माहुल व्याप्त होता नजर आ रहा है आपको बता दे के सूरत के रामपुरा लालमिया मस्जिद के पीछे स्थित एक मकान में एक अधेड उम्र की महिला की बेरहमी सहतिया होने से पूरे इलाके में भारी संसनी फैल गई मीली हुई जानकारी के मताविक सूरत के रामपुरा क्शेतर के काकरा महले की निवासी रहमत और फ्रेश्मा नामक महिला उसके अस्थीर मगच के पुत्र के साथ रहती थी और किसी अंजान कारणों सर गत्रोज उस महिला की किसी ने बेरहमी पूरवक हतिया कर दी बताया जा रहा है कि गत्रोज देरात मकान में से लास की बदबू फैलने पर पूरी साजिस पर से परदा उठा घटना के बारे में स्थानी को दौरा लाल गेट पुलिस को सूचित किया गया थोड़ी देर में लाल गेट पुलिस का काफिला घटना स्थल पर पहुँचा और बॉडी को पी-म के लिए बिजवाया गया अमरों तक महिला के गरदर पर हतियार के साथ निशान पाए गए हाला कि हतिया होने का मुख्य कारण अभी तक पता नहीं चल सका है ये हतिया क्यों की और किसने की उस दिसा में आगे की पूछताच अभी भी जारी है चका नहीं चाहिते जाए है और ने खांगेन बारता दा न शन्द आपरेंशी के पाड़ें तक में जाँड़ें आगें ये लिए हाल कोई भी तो आपड़ें तो बड़ेंगें तो बातरें ने अपारण